हेलो फ्रेंड्स बहुत टाइम बाद आई है मेरी वीडियो। सॉरी पिछले हफ़्ते मैं थी एग्ज़ाम में बिज़ी इसलिए आ नहीं पाई। और आज की वीडियो है एक स्टोरी टाइम और ये स्टोरी टाइम का मोरल ये है नेवर जज a book by its cover क्योंकि ये मेरे संग हो चुका है। बात है, मैं फोर्थ में थी, अभी फ़िलहाल मैं सिक्स्थ में हूँ मतलब अभी उस टाइम होगा two thousand nineteen two thousand nineteen की बात है, मैं बास्केटबॉल खेलती थी, मैं अपने स्कूल के पास ही एक कोर्ट था, वहाँ पे जाती थी बास्केटबॉल सीखने। बहुत टाइम हो गया बास्केटबॉल सीखते सीखते, बहुत सी ट्रिक सीख ली, पर है ना क्या हुआ, सर, हमारे सर ने एक बार सोचा कि हम है ना एक मैच करते हैं। तो सारे अब उस उसमें सारे एज के बच्चे थे, जैसे थर्ड से लेकर मान लो टेंथ तक। तो जो भी सीनियर्स थे ना, जैसे सिक्स्थ से लेकर टेंथ तक के बच्चे, वो अलग अलग हो गए और हम उनने, और फिर हम एक बच्चा हमारे थर्ड का या फिफ्थ का था, वो जाके बोलता है, सर, हमें कोई भी ले नहीं रहा है अपने टीम में, हम कोई भी बच्चों को। तो वो सर बोल, आके उनको डांटने लगे बड़े बच्चों को, सीनियर्स को, कि भाई ये थोड़ी ना होता, तुम्हें इनको भी लेना चाहिए। तो उनने बोला, नहीं, फिर हम हार जाएँगे, इसलिए हम लोग नहीं ले रहे। तो सर ने बोला अच्छा तो मैं मैच में थोड़ा चेंज करता हूँ और अब से मैं सिर्फ़ दोनों गोल्स बास्केट्स में बास्केट करनी है और जो भी टीम ज़्यादा बास्केट कर लेगी, वो ही जीतेगी। और फिर, और सर ने बोला कि है ना, बड़े बच्चे जो सीनियर्स हैं वो अलग टीम में रहेंगे और जो जूनियर्स हैं वो अलग टीम में। तो हम लोग ने बोला, ठीक है सर। सबने बोला ऐसा। फिर मैच शुरू हुआ, सबसे पहले मैं गई। हम जो छोटी टीम, बच्चों वाली टीम थी, जो जूनियर्स थे ना, वो अनफॉर्चुनेटली जीत रहे थे और जो बड़े वाले थे ना, वो हार गए। क्योंकि हम सब लोग दोनों बास्केट में कर रहे थे और उनमें से पूरे दो लोगों ने एक भी बास्केट नहीं करी सीनियर्स टीम में से। अब बास्केट ना करने की वजह से वो ऑब्वियसली हार गए। सर आकर बोलते हैं कि देख लिया, अगर तुम इन छोटों को लेते ना तो अभी पूरा प्रॉपर मैच के संग तुम भी जीत सकते थे, पर तुमने इनको रिजेक्ट किया, इसलिए आज ये सब जीत गया। और उस दिन मैं समझ गई नेवर जज a book by its cover का असली मतलब। सो, हमें कभी किसी छोटे बच्चे को ये नहीं समझना चाहिए कि वो कम है हमसे। हाँ, कोई कोई भी अपने टैलेंट पे बेस्ड होता है, कोई एज, विजुअल्स या फिर रिलीजन कुछ बेस मतलब नहीं करता, हमेशा उनका टैलेंट मतलब करता है। तो you should never जज। This was today's story time. हो सकता है ये वीडियो थोड़ी छोटी हो।
सो बाय और मैं अभी मंडे को एक क्राफ्ट वीडियो डाल रही हूँ तो बताना कमेंट में कि कौन कौन एक्साइटेड है इस हफ़्ते की वीडियो यही थी स्टोरी टाइम। Bye bye.